हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग रिव्यू करेंगे netflix की movie the kissing booth 3 को। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो the kissing booth 3 ये मूवी आज ही netflix पे रिलीज़ हुई है। और हाँ, इस मूवी को समझने के लिए आपको इस फिल्म सीरीज़ के पहले के दो पार्ट देखने पड़ेंगे। और पर्सनली मुझे वो दोनों ही पार्ट काफ़ी पसंद आए थे और मैंने उन दोनों ही मूवीज़ को काफ़ी इंजॉय करा था। अगर हम इस मूवी की कहानी की बात करें तो ये कहानी वहीं से शुरू होती है जहाँ पे सेकंड मूवी ख़त्म हुई थी, यानी एल की स्कूलिंग ख़त्म हो चुकी है और अब उसे ये डिसाइड करना है कि क्या वो नोहा के कॉलेज में जाएगी या फिर जैसा कि उसने ली से प्रॉमिस कर रखा है कि वो उसके कॉलेज में जाएगी। और इन सारी डिस्कशन से पहले वो समर में क्या-क्या करती है, यही सब इस मूवी की कहानी है। अगर हम इसके स्क्रीन प्ले की बात करें तो ये स्क्रीन प्ले भी ठीक ठाक ही है और अगर आप लोगों को हाई स्कूल ड्रामास देखना पसंद आते हैं तो ये स्क्रीन प्ले डेफिनेटली आपको पसंद आने वाला है। और अगर आप उन लोगों में से हो जिन्होंने इस फिल्म सीरीज़ की पहले की दो मूवीज़ देख रखी हैं और उन्हें वो मूवीज़ पसंद आई थी तो ये मूवी भी आपको पसंद आने वाली है, क्योंकि इस मूवी को भी इतने अच्छे से तो लिखा ही गया है कि हमारा स्टार्टिंग से ही इस मूवी के साथ एक कनेक्शन बन जाता है और हम जानना चाहते हैं कि एल किस तरह का डिसीजन लेने वाली है और वो अपने दोस्त और प्यार में से किसको चुनने वाली है। वो सब काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में लिखा गया है। और फिर जिस तरह से इस मूवी में ली के कैरेक्टर में एक मैच्योरिटी आती है वो भी देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि हम सब जानते ही हैं कि इस फिल्म सीरीज़ के पहले की दो मूवीज़ में वो काफ़ी ज़्यादा इमेच्योर दिखता था, लेकिन इस मूवी में हमें ली का एक मैच्योर वर्जन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और फिर जिस तरह के इन सभी के बीच के रिलेशनशिप रहते हैं वो तो हम पिछले दो मूवीज़ से इंजॉय करते ही आ रहे हैं और इस मूवी में भी इन सभी को देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। और इस मूवी में भी इन सभी के बीच के रिलेशनशिप को देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट की, तो इस मूवी में हमें सभी कैरेक्टर्स में एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलती है जो कि हमें इन सभी कैरेक्टर्स के साथ और भी ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट कर देती है। और जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की, तो इस मूवी में आपको कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिलेगा जो कि आपने एक्सपेक्ट ना किया हो। और ये मूवी उन सारी बात को फॉलो करेगी जो कि आप सोच रहे होंगे, लेकिन फिर भी आप उन सारी चीज़ों को एंजॉय करते हो जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन अगर हम इस मूवी के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो इस मूवी में कुछ प्रॉब्लम ज़रूर हैं, लेकिन अगर आप उन लोगों में से हो जिन्होंने इस फिल्म सीरीज़ की पिछली दो मूवीज़ को एंजॉय करा था तो आप इन प्रॉब्लम्स को काफ़ी आसानी से इग्नोर कर दोगे। और अगर हम एक्टिंग की बात करें तो सारे एक्टर्स का काम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, फिर चाहे आप ली की बात करो, नोहा की बात करो, एल की बात करो या फिर किसी और की बात करो, सभी एक्टर्स का काम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इन सभी को स्क्रीन पे देखने में सच में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। और अगर हम डायरेक्शन और एडिटिंग की बात करें तो डायरेक्शन तो इस मूवी का ठीक ठाक ही है, क्योंकि डायरेक्टर ने कुछ भी नया और अलग करने की कोशिश नहीं की है और डायरेक्टर ने इस मूवी को भी उसी पाथ पे बनाया है जिस पाथ पे इस फिल्म सीरीज़ की पिछली दो मूवीज़ बनी थी। इसलिए इस मूवी का डायरेक्शन ना ही ज़्यादा अच्छा है लेकिन ना ही ख़राब है। लेकिन एडिटिंग इस मूवी की थोड़ी और बेहतर हो सकती थी, क्योंकि मेरे ख्याल से ये मूवी काफ़ी आराम से एक घंटे चालीस मिनट में ख़त्म की जा सकती थी, लेकिन ये मूवी एक घंटे पचास मिनट के आसपास की है, जिसके कारण एडिटिंग थोड़ी और बेहतर हो सकती थी। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप उन लोगों में से हो जिन्होंने इस फिल्म सीरीज की पिछली दो मूवीज़ देख रखी हैं और उन्हें वो मूवीज़ काफ़ी पसंद आई थी, तो आपको ये मूवी भी डेफिनेटली पसंद आने वाली है। और उन लोगों के लिए मेरी तरफ से तो ये मूवी पूरी तरह से रिकमेंडेड है। लेकिन अगर आप उन लोगों में से हो जिन्होंने अभी तक इस फिल्म सीरीज़ का एक भी पार्ट नहीं देखा है, तो आप लोगों के लिए ये मूवी है ही नहीं। तो आपको ये मूवी देखनी है नहीं, ये आपके ऊपर है। और अगर आपने ये मूवी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।